टॉप टेन में आपका स्वागत है। यात्री ने स्पाइस जेट की महिला क्रू मेंबर से की बदसलूकी, सह यात्री समेत फ्लाइट से उतारा गया। स्पाइस जेट ने सोमवार को बताया कि दिल्ली हैदराबाद फ्लाइट में कैबिन क्रू की महिला सदस्य से बदसलूकी करने पर दिल्ली में एक यात्री को उसके सह यात्री समेत विमान से उतारकर सुरक्षा कर्मियों को सौंप दिया गया। दो सौ से अधिक कन्नड़ फ़िल्म में काम कर चुके चौहत्तर वर्षीय एक्टर लक्ष्मण का हार्ट अटैक से हुआ निधन। कन्नड़ फ़िल्मों के अभिनेता लक्ष्मण का सोमवार को बेंगलुरु में चौहत्तर वर्ष की उम्र में निधन हो गया। बकौल रिपोर्ट्स, लक्ष्मण उम्र संबंधी बीमारी से पीड़ित थे और उन्हें दिल का दौरा पड़ा था, जिससे उनका निधन हो गया। बीस महीने की बच्ची के रेप के आरोप में पैंतीस वर्षीय शख्स को मुंबई में किया गया गिरफ्तार। मुंबई के वर्ली में बीस महीने की बच्ची का रेप करने के आरोप में एक पैंतीस वर्षीय शख्स को गिरफ्तार किया गया। बकौल पुलिस, आरोपी और बच्ची एक ही मोहल्ले में रहते थे। भारत में अवैध रूप से रह रही उन्नीस वर्षीय पाकिस्तानी लड़की को बेंगलुरु पुलिस ने किया गिरफ्तार। बेंगलुरु पुलिस ने उन्नीस वर्षीय पाकिस्तानी लड़की को फर्जी दस्तावेज बनाने और अवैध रूप से भारत में रहने के आरोप में गिरफ्तार किया। पुलिस ने उत्तर प्रदेश के 26 वर्षीय शख्स को भी गिरफ्तार किया, जिससे लड़की ने कुछ महीना पहले एक गेमिंग ऐप पर मुलाकात के बाद कथित तौर पर शादी की थी। लड़की नेपाल के रास्ते से भारत आई थी। गोवा में दो मंजिला इमारत में स्थित बार में कथित तौर पर सिलेंडर में हुआ विस्फोट। गोवा के डांगुई कॉलोनी में रविवार को एक दो मंजिला इमारत के ग्राउंड फ्लोर पर स्थित बार और रेस्टोरेंट में गैस सिलेंडर विस्फोट की खबर सामने आई है। पुलिस के अनुसार घटना में कोई भी घायल नहीं हुआ है। पाकिस्तान के ऑलराउंडर शादाब खान ने सकलैन मुश्ताक की बेटी से किया निकाह, शेयर किया नोट। पाकिस्तान के ऑलराउंडर शादाब खान ने सोमवार को टीम के मौजूदा हेड कोच और पूर्व क्रिकेटर सकलैन मुश्ताक की बेटी से निकाह कर लिया। चौबीस वर्षीय शादाब ने ट्विटर पर इसकी जानकारी देते हुए लिखा, मैं अपनी ज़िंदगी का एक नया अध्याय शुरू करने जा रहा हूँ। नवाजुद्दीन की मां ने अपनी बहू के खिलाफ संपत्ति विवाद को लेकर दर्ज कराई एफआईआर। अभिनेता नवाजुद्दीन सिद्दीकी की मां मेहरुन्निसा सिद्दीकी ने अपनी बहू आलिया और जैनब के खिलाफ वर्सोवा पुलिस स्टेशन में एफआईआर दर्ज कराई। बकौल एएनआई, एक संपत्ति विवाद को चलते आलिया और उनकी सास के बीच बहस हुई थी। 105 यात्री को लेकर मस्कत जा रहे एयर इंडिया के विमान की तिरुवनंतपुरम में हुई आपात लैंडिंग। तिरुवनंतपुरम से 105 यात्री को लेकर मस्कत जा रहे एयर इंडिया एक्सप्रेस के एक विमान की सोमवार को तिरुवनंतपुरम एयरपोर्ट पर आपातकालीन लैंडिंग कराई गई। विमान ने सुबह आठ बजकर तीस मिनट पर तिरुवनंतपुरम से उड़ान भरी थी और नौ बजकर सत्रह मिनट पर उसकी लैंडिंग कराई गई। दहेज में स्कॉर्पियो की मांग को लेकर यूपी में शादी से एक दिन पहले घर से भागा दूल्हा। बिजनौर में एक दुल्हन के पिता ने पुलिस को शिकायत में बताया कि दहेज में स्कॉर्पियो की मांग को लेकर दूल्हा शादी से एक दिन पहले अपने घर से भाग गया। पुलिस ने केस दर्ज कर लिया। बकौल दुल्हन कार देने से मांग मना करने पर दूल्हे ने उसके पिता और भाई की हत्या की धमकी दी थी। अमेरिका की स्कूल में गोलीबारी, दो छात्रों की हुई मौत। अमेरिका के डी मोइन में सोमवार दोपहर को एक स्कूल में हुई गोलीबारी में दो छात्रों की मौत हो गई। पुलिस के प्रवक्ता ने बताया कि इस दौरान स्कूल का एक कर्मचारी भी घायल हुआ, जिसकी हालत गंभीर है। द हिल के अनुसार स्कूल से दो मील दूर से तीन लोगों को हिरासत में लिया गया है।